अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमने बनाया है बहुत ही ज़्यादा स्पेशल gajar ka halwa, बिल्कुल हलवाई स्टाइल, जो आपको बड़ी दुकान पर desi ghee में मिलता है और ये बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है और आप इसको घर में कैसे इजीली बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने वन के जी ले ली है गाजर और यहाँ पर हमने ना तो ज़्यादा मोटी गाजर ली है और ना ही हमने यहाँ पर ज़्यादा पतली ली है। इनको हमने धो लिया है और अब इसको हम छील लेंगे इस तरह से और छील कर इनको अच्छे से साफ़ कर लेंगे। इस तरह से इसको छील लेना है। जब ये छिल जाए तो ये इस तरह से बिल्कुल साफ़ हो जाएगी। इसमें ज़रा सी भी मिट्टी तो हमने सब धो दी थी इसकी। और यहाँ पर हमने एक ग्रेटर ले लिया है और ग्रेटर का जो सबसे मोटा वाला जाल होता है उसमें हम इसको ग्रेट करेंगे। ये बहुत ही इजी ग्रेट हो जाती है। और ये देखिएगा इस तरह से ये मोटा मोटा ग्रेट हो चुका है। यहाँ पर हमने सारी गाजरें ग्रेट कर ली हैं। इस तरह से ये तैयार हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने ले ली है एक बड़ी सी कढ़ाई और इसमें डाल देंगे टू टेबल स्पून के करीब desi ghee और इसको पहले थोड़ा गर्म होने देंगे। तो यहाँ पर हमने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, काजू और बादाम, जिनके हमने बीच में से टुकड़े कर लिए हैं और इस desi ghee में इनको डाल देंगे थोड़ा सा रोस्ट करने के लिए। रोस्ट करके अगर आप कोई सा भी ड्राई फ्रूट्स हलवे में डालेंगे तो उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो आप जब भी हलवे में या खीर में, मीठी किसी भी चीज़ में आप ड्राई फ्रूट्स डालें तो उसको ज़रा सा desi ghee में रोस्ट करके ज़रूर डालें। और यहाँ पर ये हो चुके हैं, इनको हम बाहर निकाल लेंगे और इसी घी में डाल देंगे ये ग्रेट की हुई गाजर। हमने यहाँ पर सब गाजर डाल दी है और इसको अच्छे से ऊपर नीचे कर देंगे जिससे कि इसमें सारा घी लग जाए और ये अच्छे से थोड़ी सी इसमें रोस्ट हो जाए। और गाजर ने पानी छोड़ना भी स्टार्ट कर दिया है। तो यहाँ पर हम डालेंगे हाफ कटोरी के करीब चीनी। चीनी लगभग यहाँ पर हमने सौ ग्राम ली है। अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें ज़्यादा भी चीनी डाल सकते हैं और इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये चीनी और गाजर का पानी निकलने लगा है। बस इसको इस तरह से हम मीडियम हाई फ्लेम पर ढककर रख देंगे जिससे कि ये अच्छे से इस पानी में नाइन्टी परसेंट तक गल जाए।
और यहाँ पर हमने एक कढ़ाई, दूसरी कढ़ाई ले ली है और इसमें थोड़ा सा तले में डाल देंगे पानी। और यहाँ पर हमने लिया है, जिस कटोरी से ली थी हमने चीनी, उस कटोरी में भरकर दूध। तो लगभग यहाँ पर हमने डेढ़ कटोरी दूध लिया है। वेट में यहाँ पर ये 400 ग्राम दूध होगा। और बस इसको अब हम पकने देंगे। और यहाँ पर भर के डाली है एक कटोरी मलाई। अगर आपके पास एक कटोरी मलाई, फ्रेश मलाई नहीं है तो आप एक किलो दूध लेकर उसको हाफ पका सकते हैं जब तक कि वो हाफ हो। फिर इसमें हमने डाल दी है ये इलायची और ये अच्छे से गर्म हो चुका है और थोड़ा खुश्क भी हो गया है। बस यहाँ पर ये दूध तैयार है और ये गाजर भी 80 से 90 परसेंट तक गल चुकी है। इसमें पानी चीनी का और गाजर का भी खुश्क हो चुका है। बस अब अब इसमें हम दूध डाल देंगे जो हमने थोड़ा इस पका कर रखा है। इस तरह से अगर आप इसमें ये दूध डालते हैं तो मावे की ज़रूरत नहीं पड़ती। और इसमें हम ये सारा दूध डाल देंगे। हलवाई ज़्यादातर इसी तरह से पकाते हैं। और बस इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पर गैस की फ्लेम बढ़ा लेंगे, फुल कर लेंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। ये बहुत अच्छे से पकने लगा है। आप चाहें तो यहाँ पर इसको कवर करके भी पाँच से दस मिनट आराम से पका सकते हैं, जब तक कि ये इसमें दूध खुश्क नहीं हो जाता तब तक इसको पकाते रहें। फ्रेंड्स, आपको याद दिला दें, अगर हमारी रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दें, सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे कि हमारी रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो यहाँ पर दूध खुश्क हो चुका है, ये देखिएगा थोड़ा सा ही है, इसको भी हम खुश्क कर लेंगे। ये gajar ka halwa बहुत ही ज़्यादा लजीज बनकर तैयार होता है। तो यहाँ पर जो हमने ड्राई फ्रूट्स घी में तल कर रखे थे वो इसमें डाल देंगे। थोड़े से हमने गार्निशिंग के लिए बचा लिए हैं। और यहाँ पर ये देखिएगा इसमें जो तेल घी था तो वो सब निकल के आ चुका है। यहाँ पर हमने लिए है 200 ग्राम मावा जो इसमें हम फोड़ कर डाल देंगे। इस तरह से हाथ से आप डाल दें। अगर आप मावा पसंद नहीं करते तो आप दूध की quantity बढ़ा सकते हैं और उसको खुश्क करके डाल दें तो वो भी बहुत ज़्यादा ये gajar ka halwa बहुत टेस्टी बनता है। तो यहाँ पर हमने गैस ऑफ कर दिया है और इसको मावे में अच्छे से मिक्स कर दिया है। बस ये याद रखें, गैस ऑफ करके बहुत तेज गर्म जब हलवा हो उसी में डाल दें तो ये मावा बहुत अच्छे से इसमें पिघल जाता है और ये हलवा बनकर बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्टी तैयार होता है। तो यहाँ पर ये बन चुका है और इसको अब हम सर्व करेंगे। तो आपको देखने से ही पता चल रहा होगा कि ये gajar ka halwa कितना टेस्टी बनकर तैयार हो गया है। लगभग इसमें सिर्फ आधा घंटा लगा है और ये gajar ka halwa बनकर तैयार है। तो यहाँ पर हमने गार्निश कर दी है। आप देखें बिल्कुल ये हलवा स्टाइल हमने gajar ka halwa बनाया है। आपको अगर ये हमारा गाजर का हलवे की recipe पसंद आती है तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये recipe कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़।